Hello and welcome to our YouTube preparation channel. दोस्तों मैं रुबेल और मैं आज आप सबके लिए SSC CGL recruitment 2022 का इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन लेके आया हूँ। सो आप लोग ध्यान से इस वीडियो को देखना, इस वीडियो में पूरा इन डिटेल में बताऊंगा कैसे आप लोग अप्लाई करेंगे, क्या क्या क्वालिफिकेशन है और कहाँ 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 एग्जामिनेशन सेंटर है, सब कुछ। सो वीडियो शुरू करने से पहले बोल रहा हूँ, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और SSC CGL recruitment 2022 के लिए मैं भी बहुत ज़्यादा वीडियोस बनाऊंगा और आप सबको मतलब हेल्प करूंगा। अगर आप सबको मतलब कुछ भी प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना या मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर है nine one zero one four six seven six five three. So हम लोग डिटेल में अभी देखते हैं क्या क्या चीज़ें। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी एसएससी, जिसका मतलब लास्ट डेट जो ऑनलाइन अप्लाई का वो आठ दस दो हज़ार बाईस यानी एट अक्टूबर two thousand twenty two को। सो आप लोग मतलब जल्द से जल्द से जल्द मतलब अप्लाई कर लीजिए। So Staff Selection Commission SSC has released the official notification. ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है रिगार्डिंग Combined Graduate Level यानी CGL examination 2022 for the recruitment of various Group B and Group C post. So ये पोस्ट बहुत ही बढ़िया है पोस्ट है। So under the Government of India interest interested and eligible candidate may apply online here. So जो लोग मतलब इंटरेस्ट है एसएससी मतलब जॉब के लिए या जो एलिजिबल है वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। सो देखिए क्या क्या चीज़ें इसमें क्या क्या क्राइटेरिया है हम लोग देखेंगे। So name of the post, ये देखिए पोस्ट कितना बढ़िया है, असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर। सो ये कौन से मिनिस्ट्री के अंडर आता है? Indian Audit and Account Department under C and A G. So इसमें जो एज लिमिट है eighteen to thirty years. So आप लोगों में से जो लोग मतलब 18 से 30 के बीच में है वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। S C, O B C, S T या मतलब P W P W D के लिए मतलब रिलैक्सेशन है। सो वो वो भी मतलब देखेंगे हम लोग नीचे। सो जनरल कैंडिडेट के लिए मतलब 18 से 30 तक। और नंबर टू जो पोस्ट है असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर। देखिए ये सब कितना बढ़िया मतलब पोस्ट है। सो ये कौन से मिनिस्ट्री के अंडर आता है? Indian Audit and Account Department under C and A G. So इसका भी एज लिमिट जनरल कैंडिडेट के लिए एटीन टू थर्टी ईयर्स है। उसके बाद असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, वो मिनिस्ट्री कौन से मिनिस्ट्री के अंडर आता है? सेंट्रल सेक्रेटरिएट सर्विस, ध्यान रखना। सो देखिए इसका एज लिमिट ट्वेंटी से थर्टी तक। सो इसमें ट्वेंटी से पहले दो में क्या था एटीन से थर्टी, अभी ट्वेंटी से थर्टी, यह जनरल कैंडिडेट के लिए। नंबर फोर जो असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, ये मिनिस्ट्री कौन से मतलब मिनिस्ट्री के अंडर आता है? Intelligence bureau. सो इसका एज लिमिट एटीन से थर्टी। सो नंबर फाइव जो है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे और उसका एज लिमिट ये है ट्वेंटी से थर्टी ईयर्स। देख लीजिए आप लोग मतलब आप अगर मतलब एलिजिबल है तो अप्लाई कर सकते हैं। Number six assistant section officer ministry, ये एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री के अंडर आता है, एज लिमिट ट्वेंटी से थर्टी। उसके बाद सेवन देखिए असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, इसका एज लिमिट ट्वेंटी से थर्टी। उसके बाद एट असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, ये Ministry of Electronics and Information Technology. So ये जो एज है उसका एटीन से थर्टी ईयर्स।
यह सब मतलब जनरल कैंडिडेट के लिए एज है, ध्यान रखना। जो नाइन है असिस्टेंट, सो इसका एज लिमिट है ट्वेंटी से थर्टी ईयर। नंबर टेन जो है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, ये सब एटीन से थर्टी। उसके बाद इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स, ये एटीन से थर्टी ईयर्स। इंस्पेक्टर जैसे सी बी आई सी मिनिस्ट्री के अंडर है एटीन से थर्टी। देखिए बहुत सारा पोस्ट है, इंस्पेक्टर, उसके बाद इंस्पेक्टर फिफ्टीन, देखिए enforcement officer, sub inspector, inspectors, inspector post, उसके बाद इंस्पेक्टर, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट, उसके बाद असिस्टेंट, असिस्टेंट आ गया ट्वेंटी वन। देखिए कितना है, research assistant, divisional account, sub inspector. So इसमें आप लोग एज देख लीजिए एटीन से थर्टी। उसके बाद एक जूनियर स्टेटिस्टिकल ऑफिसर यानी जे एस ओ, ये एटीन से thirty two years. Twenty six statistical investigator grade two, ये एटीन से थर्टी। देखिए ट्वेंटी सेवन ऑडिटर, उसके बाद ऑडिटर, इसका एज देख लीजिए, इस ऑडिटर पे देखिए एटीन से ट्वेंटी सेवन, इसमें थोड़ा कम हो गया जनरल कैंडिडेट के लिए। देखिए थर्टी वन, उसके बाद थर्टी टू, ये सब देख लीजिए। सो थर्टी सिक्स तक मतलब पोस्ट है। देखिए सब इंस्पेक्टर ये एटीन से ट्वेंटी सेवन ईयर्स। सो बहुत बढ़िया पोस्ट है ये सब। So number of post vacancy detail will be upload in due course. उसके बाद वैकेंसी अभी तक दिया नहीं, मतलब ड्यू कोर्स पे मतलब वैकेंसी भी अपलोड मतलब अपडेट होगा या अपलोड होगा ऑफिशियल वेबसाइट पे। सो, देखिए eligible criteria of SSC CGL, age relaxation देखिए category wise S C S T का फाइव इयर्स रिलैक्सेशन है, ओबीसी का थ्री इयर्स, पीडब्ल्यूडी यानी अनरिजर्व का ten years, PWD OBC का thirteen years, PWD S C S T का fifteen years. So education qualification group B post के लिए देखिए जूनियर स्टेटिस्टिकल ऑफिसर के लिए bachelor degree in any subject, उसमें मतलब सिक्सटी परसेंट रहना चाहिए in mathematics at twelfth standard. जो मैथमेटिक्स में मतलब ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में सिक्सटी परसेंट रहना चाहिए, मैथमेटिक्स एक सब्जेक्ट होना चाहिए। और bachelor degree in any subject with statistic रहना चाहिए बी ए में। ऑल अदर जैसे bachelor degree from recognise university और इंस्टीट्यूट, देखिए group C bachelor degree from recognise university और इक्विवेलेंट, यानी बी ए डिग्री होना चाहिए या उसके इक्विवेलेंट और भी डिग्री होता है वो होना चाहिए ग्रुप सी पोस्ट के लिए। The candidate appearing in the final year of their graduation can also apply. जो लोग मतलब अभी फाइनल ईयर पे है वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। They must possess essential qualification on और बिफोर एट टेन टू थाउजेंड ट्वेंटी टू, मतलब उसमें क्वालिफिकेशन सेम होना चाहिए आठ दस दो हज़ार बाईस से पहले। सो एप्लीकेशन फ़ी देखिए आप लोग SSC CGL का जनरल या ओबीसी के लिए हंड्रेड रुपीज़, ये बहुत कम है। S C S T women ex serviceman इसके लिए नील एकदम। पेमेंट मोड आप लोग मतलब debit card, credit card, S B I challan, S B I net banking से कर सकते हैं, ये ऑनलाइन है।
उसके बाद exam centre of SSC CGL in the north eastern region यानी N E R north eastern region में जो एग्जाम सेंटर है वो देख लीजिए आप लोग। ईटानगर यानी अरुणाचल प्रदेश, डिब्रूगढ़, डिब्रूगढ़ में होगा असम के, गुवाहाटी में भी होगा दिसपुर यानी 5105 देखिए आप लोग। उसके बाद जोरहाट, सिलचर, दीमापुर, कोहिमा, शिलोंग, इम्फाल, गुरु चंद गुरुचंद्रपुर, उखरुल, अगरतला, आइजॉल। ये देखिए नॉर्थ ईस्ट रीजन के लिए। बाकी तो पूरे देश में मतलब पूरे हर जगह है। सो आप लोग अभी से अप्लाई कर लीजिए। एसएससी वेबसाइट में जाइए SSC CGL का, उसमें जाके ऑनलाइन अप्लाई शुरू कर दीजिए। अगर आपके पास मतलब वो लिंक नहीं है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। सो आप लोग मतलब अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए और मैं भी मतलब वीडियोस बनाऊंगा। सो आप लोग मुझे बोलिए, आप लोगों को अगर चाहिए तो मैं वीडियो बनाना शुरू कर दूंगा। So thank you so much.